नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Tailors Bidirika channel में। आज हम आपको शर्ट की stitching करना बताएंगे, स्टेप बाय स्टेप और बहुत ही सरल तरीके से बताने वाले हैं। चलिए video शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले video को लाइक कर दीजिए। चैनल पर आप पहली बार हैं, चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन का भी बटन दबाइए जिससे कि आने वाला video सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। अब हम इसे बटन पट्टी लेंगे और इस पर हम ये लब की सिलाई लगाएंगे इस साइड पर। आपको स्टेप बाय स्टेप हम आपको पॉइंट बाय पॉइंट बताते चलेंगे। ये देखिए सिलाई लग चुकी है। अब हम काज पट्टी लेंगे, अब हम इस पर सिलाई लगाएंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से बताएंगे कि आपको दोबारा कोई भी video देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिर्फ एक बार ध्यान से इस video को देख लीजिए, आप शर्ट सिलना सीख जाएंगे बहुत ही simple तरीके से। अब हम इस पर एक लब की सिलाई और लगाएंगे इस साइड पर। ये देखिए ये सिलाई लग चुकी है कितनी आसानी से, देखिए। अब हम इसमें <clears throat> pocket लेंगे, पॉकेट पर एक ये सिलाई लगाएंगे इस तरफ। देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब हम इसकी छटाई कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको अंदर की साइड ये तीन सूत का मार्जिन छोड़ देना है अंदर। अब देखिए यहाँ हम पॉकेट लगाएंगे, इंची टेप को लेंगे अब हम, और ऊपर से आपको ये आठ इंच पर पॉकेट लगानी है। इस तरीके से ये मार्किंग कर लेंगे हम। देखिए आठ इंच, आठ इंच पर लगानी है आपको। नॉर्मल साइज में आप सवा आठ या साढ़े आठ पर ज़्यादा, अभी जैसे लंबाई ज़्यादा होती है तो लगा सकते हैं। और इधर आपको सवा दो इंच पर लगानी है। ये पट्टी वाली साइड से, काज पट्टी वाली साइड से आपको सवा दो इंच पर रखनी है और ऊपर से आठ इंच पर। ये नॉर्मल साइज में होता है। वैसे आप सवा आठ या साढ़े आठ पर जो ज़्यादा लंबाई होती है, हैवी साइज होते हैं, उनमें हम कर देते हैं ऊपर से सवा आठ या साढ़े आठ, लेकिन नॉर्मल साइज जो ज़्यादातर होते हैं वो आठ इंच पर ही लगाते हैं। अब देखिए ये पॉकेट हमारी लग के रेडी हो चुकी है। बस यहाँ पर भी दो टाँके लेकर इधर भी ये टाँके लगा देंगे। हम काम बहुत ही बढ़िया तरीके से, जैसे मजबूत तरीके से करते हैं कि हमारे शिकायत का मौका न मिले। टाँके भी हम अच्छे से ही लगाते हैं, जैसे पॉकेट हमारी उखड़े ना। ये देखिए पॉकेट लग चुकी है। जब हम प्रेस करेंगे तब ये साफ़ हो जाएगी। प्रेस लगने से पहले ऐसा ही दिखता है। अब हम देखिए बाजू पट्टी बनाएंगे।
ये हम मार्किंग कर लेंगे। ये हमारा उल्टी साइड हो गई मार्किंग वाली, ये उल्टी साइड है, उस तरफ से हमें ये हमारी बाजू पट्टी रखनी है हमें। कुछ लोग चाक पट्टी बोलते हैं, कुछ लोग बाजू पट्टी बोलते हैं। हाँ देखिए जहाँ तक हमारी ये <clears throat> cutting हुई है वहीं तक हमें लगा करके अब इधर की तरफ ये मोड़ लेना है हमें। और आपको ये ये वाला हिस्सा इधर की तरफ खींच कर के ये इस तरीके से लगाना है, जिससे कि इसमें कोई रिंकल वगैरह ना पड़े, एकदम साफ आए। देखिए एकदम साफ आई है ये। और ये भी हम ये देखिए उल्टी साइड पर ही मुड़ेगी ये, इस तरीके से ये मोड़ लेना है आपको। हम आपको पूरी full shirt step by step बताएंगे ताकि आपको कोई भी video दोबारा देखने की ज़रूरत न पड़े। आप चाहें तो इन चाक पट्टियों में जो बाजू पट्टी हैं इनमें पेस्टिंग लगा सकते हैं। इसकी एक तो रोल आता है, एक इंची चौड़ा आता है, और नहीं तो आप इसमें से जैसे शर्ट वाली हमारी फैशन पट्टी है उसमें से भी आप एक इंची चौड़ी पट्टी कट करके लगा सकते हैं। हम दोनों तरीक़ों से ही बना देते हैं, लेकिन ज़्यादातर हम ऐसे ही बनाते हैं जैसे ये हम बना रहे हैं। बहुत ही आसानी से बन जाती है। ये देखिए इसमें ना तो कुछ पट्टी लगाने की ज़रूरत पड़ती है ना कुछ। देखिए कितनी आसानी से बनने जा रही है हमारी ये। आप ध्यान से पूरी शर्ट अगर आपने देख ली तो आपको दोबारा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम बहुत ही आसान तरीके से बताते हैं। यहाँ से देखिए ये आपको डेढ़ इंची का पर ठोका बांधना है। ये ये हमारा ये तावीज़ हो गया डेढ़ इंची पर। ये देखिए डेढ़ इंची का सबसे परफेक्ट होता है, ना छोटा होता है ना बड़ा होता है, एकदम परफेक्ट साइज होता है डेढ़ इंची का हमारा ये। अब देखिए अभी हम दूसरी बाजू पट्टी बनाएंगे। एक बना चुके हैं हम, इसको भी उसी तरीके से। मैं ये नहीं है आपको कि एक बना के दिखा दूं दूसरी नहीं बनाऊं, मैं आपको पूरी फुल शर्ट आज स्टिच करना बताऊंगा। दोनों बाजू और दोनों कफ आपको सभी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और बाजू चढ़ाने का तरीका भी आपको देखिए एक बार में ही हम बाजू किस तरीके से चढ़ा देते हैं वो भी बताऊंगा मैं आपको। पक्का करके बाजू चढ़ाएंगे हम आज आपके सामने। और घेर जो है शर्ट का हम वो भी एक बार में ही फोल्ड करेंगे। ओपन शर्ट है ये, ओपन शर्ट का घेर हम जो दामन होता है उसे हम एक बार में ही फोल्ड करना बताएंगे आपको। ये देखिए इधर भी डेढ़ इंची पर ही आपको टोका बांधने लेना है इसका। ये देखिए डेढ़ इंच पर मैंने मार्किंग कर ली।
हमारी हर संभव कोशिश यही रहती है कि आपको हम अच्छे से अच्छा तरीका बता सकें और आसान से आसान तरीके भाषा में हम आपको समझा सकें। ये देखिए, हमने ये तीरा रखा है इस पर, हम ये लब की सिलाई लगाएंगे। हम ज़्यादातर यही कोशिश करते हैं कि आपको शर्ट में कम से कम सिलाई लगाने की ज़रूरत पड़े। शर्ट में चाहे पैंट में, हम यही कोशिश करते हैं आपकी कम से कम सिलाइयों में कपड़ा बन करके तैयार हो जाए हमारा। ये देखिए, यहाँ पर भी हम कम से कम सिलाई लगाएंगे, एक सिलाई में ही हम ये दोनों तीरों को अटैच कर देंगे। देखिए इस तरीके से हमारा बनाने का तरीका भी कुछ यूनिक ही होता है। देखिए एक बार में ही हम ये दोनों अटैच कर देंगे। आपको ये तरीका शायद ही किसी ने बताया हो पहले। ये देखिए इस तरीके से ये पलट चुका है, एक ही सिलाई में हमने पलट दिया इसे। कुछ लोग क्या करते हैं, डबल सिलाई लगा, एक पहले एक सिल लेते हैं, उसके बाद में तब फिर दूसरा अटैच करते हैं, लेकिन हम दोनों को एक ही बार में अटैच कर देते हैं इस तरीके से। देखिए ये दोनों को हमने पकड़ा और ये अटैच कर दिया। देखिए दोनों अटैच हो चुके हैं हमारे। अब आपको क्या करना है, देखिए अब आपको इधर ये लब लब की सिलाई लगानी है, इधर इधर भी और यहाँ पर भी लगानी है आपको लब की सिलाई इस तरीके से। देखिए सिलाई लग चुकी है इस पर। अब हम ये बाजू लेंगे। अब आपको ये बाजू लेकर इस तरीके से रख लेनी है, ये सीधी साइड है ऊपर, और ये देखिए फ्रंट लेंगे, और ये जो हमारा कुटका लगा हुआ है ये गहरा वाला गड्ढा, ये हमारी फ्रंट साइड पे आता है। ये देखिए आगे वाले फ्रंट पे इस तरीके से ये देखिए पक्का करके हम लगाएंगे, ये फोल्ड करके इस तरीके से। मैंने आपको बताया था मैं बाजू एक सिलाई में इस तरीके से फोल्ड करके लगा देता हूँ। और देखिए अभी कितनी आसानी से हमारी बाजू लगने वाली है। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, मैं कम से कम सिलाई में आपको शर्ट बता बनाना बताऊंगा, जिससे कि आप भी इन आइडियों को ले सकें। मैंने ये शर्ट बहुत कम सिलाई में बनाना बताया है आपको। खाली एक मैंने अंदर से सिलाई लगाई है और एक ये मैं ऊपर से सिलाई लगा रहा हूँ। दो सिलाई में हमारी ये बाजू अटैच हो रही है। ये देखिए एक अंदर से एक ऊपर से। ये देखिए, ये देखिए उल्टी साइड से भी। अब ये देखिए दूसरी साइड आ गई हमारी बाजू की, ये हमारी इस तरफ से चढ़ेगी। ये देखिए हमारी कोशिश हमेशा आपको काम सिखाने की ऐसी कोशिश रहती है कि आप हमेशा तरक्की करें और आगे की तरफ बढ़ें। अगर आपने इस शर्ट की पेस्टिंग करने का video नहीं देखा है तो आप चैनल पर जाकर के इसकी इसकी पेस्टिंग का video भी देख सकते हैं। हमने पेस्टिंग करना बताया है बहुत ही simple तरीके से। अब देखिए, इस पर भी हम ऊपर से ये पैर की सिलाई लगाएंगे। बहुत ही आसानी से हमने शर्ट को बनाना बताया है। आप सिर्फ एक बार देखिए ये video, आपको दोबारा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। ये देखिए, यहाँ से आपको ये हाफ इंच की सिलाई मार्जिन देना है और यहाँ ये देखिए दोनों जोड़ मिलने चाहिए और यहाँ ये जोड़ पर हम टाँकी बांधेंगे इस तरीके से। टाँका लगा कर ही जोड़ पर आप सिलाई आगे बढ़ाएं। आपको इस तरीके से सिलाई लगा करके और यहाँ आपको देखिए हमारा तरीका अलग है कुछ। हाफ इंच ऊपर रोकते हुए और इधर कोने पर उतारेंगे तिरछी, इस साइड से इस साइड के लिए कोने पर उतारनी है आपको। इसी प्रकार आपको इधर भी सिलाई लगानी है, कोने से ही लगानी है आपको सिलाई। इधर भी तिरछा रखेंगे इसमें इसको इस तरीके से। ये देखिए हाफ इंच ही ऊपर से फिर हम इस तरफ सीधी ले आएंगे। आपको इसी प्रकार लगानी है, तभी आपका ओपन घेर जो है एक बार में फोल्ड अच्छे से हो पाएगा। यहाँ पर भी ये देखिए टाँका लगाएंगे इस तरीके से। ये देखिए हमने बाजू वगैरह ये सब अटैच कर दी हैं इसमें। अब हम आपको इसका जो दामन है वो मोड़ना बताएंगे कि एक बार में हम उसे फोल्ड किस तरीके से कर सकते हैं।